फाइनली इंतजार हुआ खतम पेंशन भोगियों का जी हाँ वन रैंक वन पेंशन की पहली किस्त की तीथी जारी कर दी गई है और रूपी का लेटेस्ट अपडेट तीन बड़ी खबर निकल के आ गई है बड़ी खुशकबरी सभी पेंशन धारक पर पेंशन भोगियों को एक फरवरी 2023 को मिली जी हाँ सबसे पहले बताएंगे कि डिपार्टमेंट ऑफ जो डिफेंस अकाउंट डिपार्टमेंट है उन्होंने यहाँ पे तारीक के साथ बता दिया ओरूपी की जो पहली किस्त है और कब मिलेगी सबी जानकारी विस्तार से दूँगा और OROP का कितना एरिर आपको मिलेगा सिपाई से जर्नल तक कब मिलेगा लेटेस्ट अपडेट आपके शमक्स आपको डिस्प्ले हो रहा होगा विडियो में हर एक बाते विस्तार से बताऊँगा उससे पहले मेरा गुजारीस है नीम नीविदन है आप लोग को जल्दी से चैनल के साथ जूड़ जाना चाहिए नीचे सब्सक्राइब को बटाना है बगल में छोटी सी घंटी है उसमें all कर दीजेगा आपको कोई भी नोटिफिकेशन, कोई भी अपडेट, वन रैंक वन पेंशन, ECHS, डिपार्टमेट ओफ एक्स वरिस्मेंट, वाइस ओफ एक्स वरिस्मेंट या PCDA या DGR या AWPO की तरब से मिलते रहे तो देखिए, सबसे पहले मैं बता दूँ कि यहाँ पे हमारे मेजन सत्वीर साब ने ठीक एक फरवरी 22 को 1 बच के 16 मिनट में यहाँ पे साजा कर दिया एक बड़ी information मतलब OROP पर और आज बजट था पास उसमें भी हमारा कितना बजट निकल के आ रहा है पेंशन भूगों को कितना पैसा मिलेगा सब कुछ इस वीडियो में आपको बताऊंगा तो देखें OROP एरियर पे इंडियन एक्सोरिस मुवेंट के जो चेर्मन हमारे मेजन सतवीर साब ने यहाँ पे एक फाइल किया था miscellaneous application जिसको MA बोलते हैं short form में miscellaneous application in honorable supreme court में to order MOD to pay area immediately instead of fourth instead of four six monthly installment यहाँ पे we hope MA will be had soon by supreme court इन्हें मतलब कि बहुत ही ज़्यादा appreciate किया जा रहा है हमारे pension बोगियों के दार आप देख सकते हैं नीचे इन्होंने बहुत सी heads off और बहुत ही thank you बहुत ही ज़्यादा कहा है और अभी ननन भी किया है देखे क्योंकि इन्होंने एक बहुत ही बढ़िया चीज किया है will be heard soon मतलब supreme court में जल्द जल्दी सुनवाई इसके होगा साथी में department of हमारा जो defense account department है उन्होंने ORP revision पे बड़ी बात कह दी है देखे यहाँ पे एक चीज़ तो मैं बता दूँ कि जो भी किसी भी rank से हो किसी भी bank से हो काफी लोग का pension credit हो गया होगा और pension credit होने के बाद किसी किसी का जो bank से लेते हैं उनको बड़ातरी, ORP 2 बड़ातरी नहीं हुई है लेकिन जो इसमें मैं migrate हो चुके हैं और सपर से payment ले रहे हैं उनका बढ़ के पैसा आया है मतलब उनको ORP 2 का बढ़ा हुआ pension आया है मैं बता दू एक बात ध्यान रखेंगे कि मैं एक एक बात ध्यान से दूँगा बताऊँगा इसलिए वीडियो को skip ना करें ध्यान पुर्वक्स उनने एक घंटा पहले tweet किया गया है defense account department के तब से processing of remaining case will be complete 10th February 223 10th February तक जो migrate नहीं हुए है जो bank से लेते उनको भी इसमें transfer कर दिया जाएगा पहला दूसरा end में area will be dispersed area will be dispersed मतलब area जो भुक्तान होना है वो 15th February 223 को आपका होगा start होगा onwards लिखा हुआ है तो ये देखिए latest update हमने ये twitter handle से उठाया है तिसरा information देख सकते हैं ये PIB की तरब से 31 January को 31 January दोते इसको मतलब कल PIB की तरब से 6 बत के 58 minute में जारी किया गया था आप में महंगाई बता DADR के बारे में बता दू कि final DADR का हमारे पास आ चुगा है आप देख सकते हैं यहां पर जो 0.2 की कमी हो इसके बावजूद भी यहां पर जो इरे मतलब जो हमारा महंगाई बताए वो उसमें बड़ोतरी पाई गई है तो देखिए अपरेल से लागू होगा लेकिन तीन मेहने को इरेन मिल जाएगा जनवरी फरविर मार्च यह जो प्रोसेसिंग होता है थोड़ा यह तो निकल गया पेपर में ओन ग्राउंड होने मे तो यह बड़ी ख़बर निकल के आ रही थी वन रेंग वन पेंचन का कोई भी अपडेटों आपको सबसे पहले यही भी मिलता है आपको किस्त की कोई भी जंजट नहीं है किस्त नेक्स वीडियो में नए अपडेट साथ मिलते हैं चैनल को सबस्क्राइब करना ना पूले जही जबारत वंदे मातरम